नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Nitya Exam Pointer में। दोस्तों top 100 current affairs question जो कि जनवरी से दिसंबर तक के हैं 2020, और ये specially sixty six B P S C Bihar P C S के लिए है। और बाकी जितने भी एग्जाम आपके हैं, एनटीपीसी है, एसएससी है, जितने भी एग्जाम आने वाले हैं उनके लिए भी इक्वली जो है ये इम्पोर्टेंट है, तो वो सभी लोग भी इसको आराम से देखें और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रतिवर्ष तेईस दिसंबर को किस व्यक्ति के जन्मदिवस पर राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है? तो चौधरी चरण सिंह। चौधरी चरण सिंह के जन्मदिवस पर प्रतिवर्ष तेईस दिसंबर को क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है। हाल ही में 22 दिसंबर 2020 को किस व्यक्ति के जन्मदिवस पर राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है श्रीनिवास रामानुजन। ठीक है, श्रीनिवास रामानुजन के जन्मदिन पर वो कब होता है? 22 दिसंबर को होता है और ये गणित दिवस मनाया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान में रखना है। किस भारतीय को हाल ही में global visionary of sustainable business and peace का सम्मान मिला है? तो वो मिला है रतन टाटा को। ठीक है, रतन टाटा जी को मिला है global visionary of sustainable business and peace का सम्मान। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नीतीश कुमार बिहार के कौन सी बार मुख्यमंत्री बने हैं? तो very important question for BPSC, तो ये आपकी सातवीं बार बने हैं। ठीक है, सातवीं बार जो है ये बिहार के मुख्यमंत्री बने हैं। हाल ही में किसने FIFA men's player of the year 2020 का खिताब जीता है? FIFA men's player of the year 2020 का खिताब तो वो जीता है रॉबर्ट लेवांडोव्स्की ने। ठीक है, रॉबर्ट लेवांडोव्स्की ने। किस राज्य की सरकार ने हाल ही में किसानों के लिए किसान कल्याण मिशन, किसान कल्याण मिशन योजना की शुरुआत की है? आजकल देखते होंगे कि जो फार्मर्स बिल आया है, तीन फार्मर्स बिल आए हैं, उसके विरोध में जो है दिल्ली में काफ़ी प्रदर्शन चल रहे हैं। उसी को देखते हुए किसान कल्याण मिशन योजना की शुरुआत किसने की है? तो वो उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू की है। हाल ही में जारी विश्व बैंक की मानव पूंजी सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान है? मानव पूंजी सूचकांक 2020, मानव पूंजी सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान है? तो वो आपका स्थान जो है इस समय हो गया है एक सौ सोलहवां स्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है 16 दिसंबर को। कब मनाया जाता है? 16 दिसंबर को मनाया जाता है। हाल ही में अमेजन अलेक्सा को अपनी आवाज़ देने वाले पहले भारतीय सेलिब्रिटी इनमें से कौन बन गए हैं? तो वो बन गए हैं अमिताभ बच्चन। अमिताभ बच्चन ने अमेजन की जो अलेक्सा है उसको अपनी आवाज़ दिया है। विश्व ओजोन दिवस वेरी इंपॉर्टेंट है, आपके लगभग एग्जामों में पूछा जाता है, तो ये मनाया जाता है 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस। पीएम मोदी ने हाल ही में किस राज्य में दुनिया के सबसे बड़े हाइब्रिड नवीकरणीय ऊर्जा पार्क का शिलान्यास किया है? तो वो किया है गुजरात में। ठीक है, कहाँ पे? गुजरात में किया है दुनिया के सबसे बड़े हाइब्रिड नवीकरणीय ऊर्जा पार्क, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
हाल ही में किस रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके श्री सिद्ध रुधा स्वामी जी रेलवे स्टेशन रखा गया है? तो ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट जो है क्वेश्चन है और यह है Hubli railway station. Hubli railway station जो है भारत का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन जो है हो, ये होने वाला है। इसकी जो लंबाई होने वाली है प्लेटफॉर्म की वो 1400 मीटर, तो ये आप याद रखिएगा। जब भी अभी गोरखपुर है, ये हुबली जब बन जाएगी तो ये हुबली हो जाएगी। हाल ही में जारी वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को जो है स्थान मिला है 105वां, ठीक है, 105वां स्थान मिला है। पहले जो है उन्यासीवें स्थान पर था, अब जो है 105वें स्थान पर चला आया है। हाल ही में यूएनडीपी द्वारा जारी मानव विकास सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान मिला है? मानव विकास सूचकांक यानी कि एचडीआई 2020, उनमें कौन सा स्थान मिला है? तो ये मिला है आपको 131वां स्थान प्राप्त हुआ है। हाल ही में कौन तेलंगाना हाई कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस बनी है? तेलंगाना हाई कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस तो वो बनी है हिमा कोहली, ठीक है, हिमा कोहली को बनाया गया है तेलंगाना हाई कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस। ओला, ओला ने हाल ही में किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना खोलने की घोषणा की है? तो वो खुलेगा आपके तमिलनाडु में, ठीक है। ओला खोलेगा दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना, वो कहाँ पर खुलेगा? तमिलनाडु में खुलेगा। इनमें से किन दो व्यक्तियों को 2020 के time person of the year, time person of the year के लिए चुना गया है? तो वो हैं जो बाइडेन और कमला हैरिस, ठीक है, जो बाइडेन और कमला हैरिस को 2020 के लिए time person of the year के लिए चुना गया है। किस टेलीकॉम कंपनी ने हाल ही में दुनिया का पहली सैटेलाइट आधारित नैरो बैंड, जिसे कि हम आईओटी बोलते हैं, नेटवर्क सेवा शुरू की है? ये कैसी है? सैटेलाइट आधारित होगी और ये शुरू की है किसने? बीएसएनएल ने, ठीक है, बीएसएनएल ने शुरू की है सैटेलाइट आधारित नैरो बैंड नेटवर्क सेवा की शुरुआत। हाल ही में कौन भारतीय अभिनेता वर्ष 2020 के ग्लोबल एशियन सेलिब्रिटी चुने गए हैं? तो ग्लोबल एशियन सेलिब्रिटी 2020 वो किसे चुना गया है? वो चुना गया है सोनू सूद को। ये काफ़ी फेमस रहे लॉकडाउन के दौरान। लॉकडाउन के दौरान जो मजदूर थे उन लोगों को घर भेजने में इन्होंने काफ़ी मदद की थी। हाल ही में Sheikh Sabah Al Khalid Al Sabah ये किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये बने हैं कुवैत के, ठीक है, कुवैत के जो है ये प्रधानमंत्री बने हैं, ठीक है। हाल ही में किसे रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2020 जीता है? रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2020 इनमें से किसने जीता है? तो वो जीता है राजकमल झा ने।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर बनी है? भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर तो वो है एम वीरा लक्ष्मी, एम वीरा लक्ष्मी। कौन व्यक्ति हाल ही में रेलवे बोर्ड के प्रथम सीईओ बने हैं? तो वो बने हैं वीके यादव, ठीक है, विनोद कुमार यादव। हाल ही में जारी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो वो मिला है 48वां, यानी कि 48वां स्थान प्राप्त हुआ है वैश्विक नवाचार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार भारत के किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम बनेगा? तो दुनिया का सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम ये आपका कहाँ बनेगा? ये बनेगा आपके गुजरात में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में प्रणब मुखर्जी का निधन हुआ, वह भारत के चौथे नंबर के राष्ट्रपति थे? तो वो तेरहवें नंबर के राष्ट्रपति थे, ठीक है। अभी जो श्री रामनाथ कोविंद जी हैं वो चौथे नंबर के हैं, चौदहवें नंबर के हैं। हाल ही में किसने वर्ष 2020 का अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीता है? वेरी इंपॉर्टेंट, तो ये मिला है मरिके लुकास को, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार मरिके लुकास ने जीता है। हाल ही में कौन फार्मूला टू रेस जीतने वाले पहले भारतीय बने हैं? तो जहां पर पहले पहले भारतीय आए थोड़ा सा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है, तो वो बने हैं जेहान दारूवाला, ठीक है, जिसने फार्मूला टू रेस जीता है और वो ऐसा करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। हाल ही में जारी नीति आयोग की निर्यात तत्परता सूचकांक 2020 में किस राज्य को शीर्ष स्थान मिला है? तो वो है गुजरात। गुजरात को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है निर्यात तत्परता सूचकांक में। हाल ही में कौन नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो वो है कर्नाटक, ठीक है, कर्नाटक है जो कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू करने वाला भारत का पहला देश बन गया है। हाल ही में कौन टिफ टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज बने हैं? तो वो बने हैं जेम्स एंडरसन, और ये कहाँ के हैं? इंग्लैंड में हैं, इंग्लैंड के हैं, जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज तेज गेंदबाज बन गए हैं। डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में अफ्रीका महाद्वीप को किस रोग से मुक्त घोषित किया है? तो वो है पोलियो। पोलियो से अफ्रीका महाद्वीप को अब मुक्त घोषित कर दिया है किसने? डब्ल्यू एच ओ ने। किस शहर में भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे, जिसकी लंबाई है 1.8 किलोमीटर का उद्घाटन हुआ है? तो वो हुआ है गुवाहाटी, असम में। हाल ही में हुई घोषणा के मुताबिक कितने खिलाड़ियों को राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 दिया गया है? तो कुल तीन खिलाड़ियों को दिया गया है। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड तीन खिलाड़ियों को मिला हुआ है।
कौन चांद पर राष्ट्रीय झंडा फहराने वाला दुनिया का दूसरा देश बन गया है? तो वो है चीन। चीन ने भी हाल ही में चांद पर अपना राष्ट्रीय झंडा फहराया है और ऐसा करने वाला वो विश्व का दूसरा देश बन गया है। हाल ही में किसे फिट इंडिया मूवमेंट के एम्बेसडर के रूप में चुना गया है? तो वो चुना गया है कुलदीप हुड्डा को। कुलदीप हुड्डा को फिट इंडिया मूवमेंट का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार इनमें से कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर है? तो वो है इंदौर। लगातार तीसरी चौथी बार जो है इंदौर ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है स्वच्छता सर्वेक्षण में। इनमें से किसे हाल ही में इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल का नया टाइटल स्पॉन्सर बनाया गया था, चूँकि ये अब हो चुका है, तो वो बनाया गया था ड्रीम इलेवन को, ठीक है, ड्रीम इलेवन को। एमसीएक्स ने हाल ही में किस नाम से भारत का पहला बुलियन इंडेक्स शुरू किया है? तो उसका नाम है बुलडेक्स, ठीक है, बुलियन इंडेक्स, इसी से आप लोग लगा सकते हैं बुलडेक्स। हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्रालय के वर्ष 2020 की रिपोर्ट के अनुसार किसे सर्वश्रेष्ठ पुलिस थाने के रूप में चुना गया है? तो वो है नोंगपोक सेमकई, ये थौबल में है, मणिपुर, ठीक है, इस थाने को सर्वश्रेष्ठ पुलिस थाने के रूप में चुना गया है केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा। हाल ही में चंबल एक्सप्रेस वे, इसका नाम बदल करके किस व्यक्ति के नाम पर रखा गया है? तो अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है चंबल एक्सप्रेस वे का नाम। 15 अगस्त 2020 को पीएम मोदी ने लाल किले से प्रधानमंत्री के तौर पर देश को कौन सी बार संबोधित किया है? तो ये सातवीं बार संबोधित किया है, ठीक है। तो नीतीश कुमार भी सातवीं बार जो है सीएम बने हैं, सातवीं बार ये भी, तो दोनों आपको याद रखने हैं। हाल ही में जारी ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2020 में आतंकवाद से प्रभावित देशों की सूची में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो वो मिला है आठवां स्थान, ठीक है। आतंकवाद से प्रभावित देशों की सूची में भारत का स्थान कौन सा है? तो आठवां स्थान प्राप्त हुआ है। हाल ही में कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2020 के लिए चुना है? तो वो है क्वारंटाइन। क्वारंटाइन को आप कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2020 चुना है। कौन व्यक्ति हाल ही में बिहार बिहार विधानसभा के नए स्पीकर बने हैं? तो बिहार विधानसभा के जो नए स्पीकर बने हैं उनका नाम है विजय कुमार सिन्हा, ठीक है, विजय कुमार सिन्हा। 8 अगस्त 2020 को पूरे देश में भारत छोड़ो आंदोलन की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो अठहत्तरवीं वर्षगांठ जो है मनाई गई है। आईसीसी ने हाल ही में किस देश को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 की मेजबानी दी है? तो वो मिली है भारत को, यानी कि टी ट्वेंटी जो वर्ल्ड कप होगा 2021 वाला वो भारत में होगा।
कौन व्यक्ति हाल ही में आईसीसी के नए अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं? तो वो ग्रेग हैं, ग्रेग बार्कले। ग्रेग बार्कले जो है आईसीसी के नए अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं। हाल ही में किन दो शहरों के बीच भारत की प्रथम किसान रेल चलाई गई है? तो वो था देवलाली से दानापुर, ठीक है। और अभी दूसरी किसान रेल भी चलाई गई है, दूसरी किसान रेल भी चलाई गई है जो कि अनंतपुर से कहाँ तक जाएगी? नई दिल्ली तक, ठीक है, अनंतपुर से नई दिल्ली तक। तो ये दूसरी वाली भी आपको याद रखना है। पहली जो है देवलाली से दानापुर, दूसरा अनंतपुर से नई दिल्ली तक। हाल ही में कौन भारत के नए नियंत्रक और महालेखा परीक्षक बनाए गए हैं? तो वो हैं जीसी मुर्मू, यानी कि गिरीश चंद्र मुर्मू। हाल ही में कौन पहला परमाणु ऊर्जा उत्पादक खाड़ी देश बना है? तो वो बना है यूएई, ठीक है, यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात जो है पहला परमाणु ऊर्जा उत्पादक खाड़ी देश बना है। हाल ही में किस पहली भारतीय वेब सीरीज ने इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीता है? तो वो है दिल्ली क्राइम। दिल्ली क्राइम एक ऐसी पहली भारतीय वेब सीरीज है जिसने इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीता है। कौन सा राज्य हाल ही में तीन राजधानियों वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो वो है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियां होंगी, अमरावती होंगी, विशाखापट्टनम होगा और कुरनूल होगा, ये तीन राजधानियां बनेंगी। हाल ही में मानव संसाधन विकास मंत्रालय, इसका नाम बदल करके क्या रख दिया गया है? तो वो कर दिया गया है आपका शिक्षा मंत्रालय। हाल ही में भारत की प्रथम सौर ऊर्जा संचालित नौका, इसने गुस्टाव ट्रवे अवार्ड जो है जीता है, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है आदित्य, ठीक है। आदित्य नाम की भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित नौका है जिसने गुस्टाव ट्रवे अवार्ड जीता है। किस राज्य की सरकार ने हाल ही में वेस्ट टू एनर्जी नाम से एक नई पहल की शुरुआत की है? तो वो है उत्तराखंड। उत्तराखंड की सरकार ने ये शुरुआत की है। और वेस्ट टू एनर्जी नामक जो है कार्यक्रम जो है भारतीय रेलवे ने भी शुरू किया है। किस शहर में हाल ही में भारत का पहला ईवी चार्जिंग यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग प्लाजा जो है शुरू हुआ है? वो शुरू हुआ है दिल्ली में, पहला की बात कर रहा है। किस अरब देश ने हाल ही में अपना पहला मार्स मिशन जिसका नाम है होप वो लॉन्च किया है? तो वो है संयुक्त अरब अमीरात, अगेन यूएई, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में जारी वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक, वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का स्थान है तीसरा, ठीक है। वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक में तीसरा स्थान मिला है। हाल ही में किस रोग की स्वदेशी वैक्सीन विकसित की है भारत ने? तो वो है निमोनिया। निमोनिया की जो है स्वदेशी वैक्सीन निर्मित की है किसने? भारत ने।
किस राज्य में हाल ही में भारत की पहली राज्य स्तरीय ई लोक अदालत की शुरुआत हुई है? तो वो शुरुआत हुई है कहाँ पर? छत्तीसगढ़ में। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला मॉस गार्डन, मॉस गार्डन ये कहाँ पर बना है? तो ये बनना है आपके उत्तराखंड में, ठीक है, कहाँ पर? उत्तराखंड में बना है। हाल ही में गूगल ने अपनी पहली, सॉरी पहली नहीं है, अपने सोशल मीडिया नेटवर्क जिसका नाम था गूगल प्लस, इसको बंद कर दिया गया था, उसको किस नाम से फिर से रीलॉन्च किया है? तो उसका नाम है गूगल करेंट्स, ठीक है, गूगल करेंट्स के नाम से इसको फिर से जो है वो रीलॉन्च किया है। आईसीसी ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने के लिए खिलाड़ियों की न्यूनतम आयु कितने वर्ष निर्धारित कर दी है? तो वो निर्धारित की है पंद्रह वर्ष, न्यूनतम आयु पंद्रह वर्ष निर्धारित कर दी है। इसके नीचे के लोग अब अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में नहीं खेल पाएंगे। हाल ही में किसने वर्ष दो हज़ार बीस का बुकर पुरस्कार जीता है? दो हज़ार, दो हज़ार बीस का बुकर पुरस्कार तो वो है डगलस स्टुअर्ट ने जीता है। अगला क्वेश्चन, भारत का पहला सोशल मीडिया ऐप, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत का पहला है, तो भारत का पहला सोशल मीडिया ऐप लॉन्च हुआ है जिसका नाम है एलिमेंट्स। एलिमेंट्स है जो कि बिल्कुल एलिमेंट्स, जो कि एक नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, बिल्कुल उसी की तरह है। हाल ही में कौन फ्रांस के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो फ्रांस के नए प्रधानमंत्री बने हैं जीन कॉर्टेक्स, ठीक है, जीन कॉर्टेक्स भारत के नए, फ्रांस के नए प्रधानमंत्री बने हैं। हाल ही में जारी व्यापार रिश्वत जोखिमों की वैश्विक सूची दो हज़ार बीस में, व्यापार रिश्वत जोखिम की सूची दो हज़ार बीस में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो वो मिला है सात, सतहत्तरवां स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है, सतहत्तरवां स्थान। हाल ही में किसे भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड दो हज़ार बीस से सम्मानित किया गया है? तो वो सम्मानित किया गया है किसे? ऋचा चड्ढा को सम्मानित किया गया है। किस राज्य ने हाल ही में भारत का पहला कवक पार्क, तो जो मांस पार्क था वही कवक पार्क है, तो ये बनना है आपका उत्तराखंड में। हाल ही में हुई घोषणा के मुताबिक किस राज्य में एशिया की पहली सौर ऊर्जा संचालित कपड़ा मिल स्थापित किया जाएगा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो ये स्थापित किया जाएगा कहाँ? महाराष्ट्र में स्थापित किया जाएगा। हाल ही में हुई घोषणा के मुताबिक पाकिस्तान के किस शहर में पहला हिंदू मंदिर बनेगा? तो वो बनेगा इस्लामाबाद में, ठीक है, इस्लामाबाद में जो है पहला हिंदू मंदिर बनेगा। किस देश में हाल ही में भारत के बाहर पहला योग विश्वविद्यालय खुला है? तो वो खुला है अमेरिका में, ठीक है, अमेरिका में खुला है। किस राज्य ने हाल ही में वर्ष दो हज़ार बीस का ई पंचायत पुरस्कार जीता है? तो वो जीता है हिमाचल प्रदेश ने दो हज़ार बीस का ई पंचायत पुरस्कार।
चुनाव आयोग ने हाल ही में किसे पंजाब का स्टेट आइकॉन नियुक्त किया है? किसने? चुनाव आयोग ने किया है। वो किया है किसको? सोनू सूद को किया है, पंजाब का स्टेट आइकॉन नियुक्त किया है। कौन बिहार की पहली महिला उप मुख्यमंत्री बनी है? तो वो बनी है रेणु देवी, ठीक है, पहली महिला उप मुख्यमंत्री। इनमें से कौन अमेरिकी सैन्य अकादमी से ग्रेजुएट होने वाली पहली सिख महिला बनी है? तो वो हैं अनमोल नारंग, ठीक है, अनमोल नारंग। हाल ही में कौन मारियाना ट्रेंच तक पहुंचने वाली दुनिया की पहली महिला बनी है? मारियाना ट्रेंच, ठीक है, जो कि आपके कहाँ पर है? प्रशांत महासागर में है, वो है कैथी सुलिवान, ठीक है, कैथी सुलिवान। हाल ही में किसने अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार 2020 जीता है? तो वो हैं सादत रहमान, जो कि कहाँ के हैं? बांग्लादेश के हैं। किसे उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाई गई है? तो वो बनाई गई है गैरसैंण को। अब ये ग्रीष्मकालीन राजधानी होगी। इस प्रकार से उत्तराखंड की भी दो राजधानी हो गई। हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार कहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म जिसकी लंबाई 1400 मीटर होगी बनेगा? तो ये भी आपको पीछे बताया, ये कौन सा है? हुबली स्टेशन, जिसका नाम भी बदल दिया गया है, वो आगे क्वेश्चन में बताया गया है। कौन दुनिया का पहला सिक्स जी उपग्रह लॉन्च करने वाला देश बना है? तो वो है चीन, जो कि सिक्स जी उपग्रह लॉन्च किया है। हाल ही में जारी हारून इंडिया की वर्ष 2020 की रिपोर्ट के अनुसार सबसे दानवीर भारतीय, इनमें से सबसे दानवीर भारतीय कौन से हैं? तो वो हैं अजीम प्रेम जी। अजीम प्रेम जी जो है भारत के सबसे दानवीर व्यक्ति हैं। केंद्र सरकार ने हाल ही में कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदल करके क्या कर दिया है? तो वो कर दिया है श्यामा प्रसाद मुखर्जी। इनमें से कौन केरल की पहली महिला डीजीपी नियुक्त हुई हैं? तो वो नियुक्त हुई हैं आर श्री लेखा, ठीक है, आर श्री लेखा केरल की पहली महिला डीजीपी नियुक्त हुई हैं। किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में आईपीएल 2020 का खिताब जीता है? तो वो जीता है मुंबई इंडियंस ने, मुंबई इंडियंस ने। हाल ही में कौन प्रथम भारतीय मूल की महिला अमेरिकी उपराष्ट्रपति बनी हैं? तो वो हैं कमला हैरिस, जो कि भारतीय मूल की हैं और पहली महिला अमेरिकी उपराष्ट्रपति भी बनी हैं। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके एग्जाम में आया है। ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 22 मई को। कौन व्यक्ति हाल ही में अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति बने हैं? तो वो हैं जो बाइडेन, ठीक है, छियालीसवें राष्ट्रपति बने हैं। किस देश के वैज्ञानिकों ने हाल ही में सुपर अर्थ की खोज की है? तो वो है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड के वैज्ञानिकों ने सुपर अर्थ की खोज की है। हाल ही में किसे भारत और मध्य एशिया का सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डा चुना गया है? तो वो है बेंगलुरु हवाई अड्डा। भारतीय रेलवे ने हाल ही में महिला यात्रियों की सुरक्षा के लिए कौन सा अभियान चलाया है? तो उस अभियान का नाम है मेरी सहेली। भारतीय रेलवे ने शुरू किया है और ये महिला यात्रियों की सुरक्षा के लिए शुरू किया है।
बीसीसीआई ने हाल ही में किसे वुमेन्स टी ट्वेंटी चैलेंज 2020 का टाइटल स्पॉन्सर बनाया है बीसीसीआई ने? तो वो है जियो, जियो को बनाया गया है। हाल ही में चाकहाओ नामक चावल को जीआई टैग मिला है, तो ये चाकहाओ चावल किस राज्य से संबंधित है? तो ये संबंधित है मणिपुर राज्य से। हाल ही में दुनिया की कौन सी पहली वैज्ञानिक पुस्तक, ये दुनिया की पहली वैज्ञानिक पुस्तक है जिसका विमोचन किया है, तो उसका नाम है बाय बाय कोरोना। ठीक है, हाँ, दुनिया की पहली जो है ये वैज्ञानिक पुस्तक है। हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा सैन्य खर्च करने वालों वाले देशों की सूची में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत का स्थान है तीसरा। पहले नंबर पर यूएसए है, दूसरे नंबर पर चाइना है और तीसरे नंबर पर इंडिया का नंबर आता है सैन्य खर्च करने के मामले में। हाल ही में जारी प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? जारी प्रेस फ्रीडम इंडेक्स तो वो मिला है एक सौ बयालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020। हाल ही में कोरोना वायरस से निपटने हेतु भारतीय सेना ने कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? तो उसका नाम है ऑपरेशन नमस्ते। ठीक है, ऑपरेशन नमस्ते। प्रतिवर्ष 31 अक्टूबर को किस व्यक्ति के जयंती पर भारत भर में राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है? तो वो हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिनकी जन्म दिवस होती है 31 अक्टूबर और उस दिन पूरे देश में एकता दिवस, राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। हाल ही में जारी विश्व खुशहाली सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो एक सौ चौवालीसवां स्थान मिला है खुशहाली वाले में। कौन राज्य हाल ही में राष्ट्रीय बायोफ्यूल पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो वो है राजस्थान। राष्ट्रीय बायोफ्यूल पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य राजस्थान है। किस देश को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ की अध्यक्षता मिली है? तो वो मिली है अब की बार भारत को आईएलओ की अध्यक्षता। हाल ही में जारी समावेशी इंटरनेट इंडेक्स 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? समावेशी इंटरनेट इंडेक्स 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो वो मिला है छियालीसवां स्थान। ठीक है, पिछली बार इनको जो है सैंतालीसवां स्थान प्राप्त हुआ था, एक स्थान जो है ये ऊपर हो गए हैं। हाल ही में जारी Asia power index, Asia power index में भारत को कौन सा स्थान मिला है? एशिया पावर इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान मिला है?
हाँ तो वो मिला है। भारत जो है चौथवें स्थान पर है, ठीक है। कौन से नंबर पर है? भारत जो है चौथे स्थान पर है एशिया पावर इंडेक्स 2020 में। इस क्रिकेट टीम ने हाल ही में महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2020 का खिताब जीता है, तो वो है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हरा करके महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2020 का खिताब जीता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रतिवर्ष 8 मार्च को मनाया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है। किस राज्य की सरकार ने हाल ही में महिला सुरक्षा के लिए मिशन शक्ति की शुरुआत की है? तो मिशन शक्ति की शुरुआत उत्तर प्रदेश सरकार ने की है। हाल ही में जारी फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2020 की सूची में भारत को कौन सा स्थान मिला है? फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इनमें से भारत को तिरासीवां स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है, 83 नंबर, तिरासीवां स्थान। हाल ही में जारी global hunger index 2020, global hunger index 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो वो है चौरानवेवां स्थान प्राप्त हुआ है। हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार किस देश में अरब जगत का पहला परमाणु बिजली घर बनेगा? तो वो है यूएई। कहाँ पर है? वो है यूएई। तो जितनी भी परमाणु से संबंधित अगर कार्यक्रम आए खाड़ी देश में तो वो सारी चीजें आपका यूएई में सही हो जाएगा। केंद्र सरकार ने हाल ही में प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदल दिया है और वो रख दिया है सुषमा स्वराज भवन, सुषमा स्वराज के नाम पर। हाल ही में जारी बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो वो मिला है चालीसवां स्थान। बौद्धिक संपदा पिछली बार छत्तीसवां स्थान था, ये और नीचे खिसक गए हैं, अब चालीसवां स्थान हो गया है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 25 जनवरी को। तो इसी प्रकार से ये जो टॉप हंड्रेड था स्पेशली फॉर बीपीएससी और एनटीपीसी और एसएससी, ये यहीं पर समाप्त होता है। फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में जब कोई अगला एग्जाम आएगा तो उसके लिए टॉप हंड्रेड को लेकर के। तब तक आप सभी अपना ख्याल रखिए, रिवीजन फटाफट इस वीडियो को देख करके कर लीजिए और जो आने वाला एग्जाम है उसको बिल्कुल मन से दीजिए। सभी लोगों को जय हिंद, जय भारत।